Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? आप आई होप आप लोग अच्छे होंगे, ठीक है। और आपकी प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। और सबसे पहले आपको रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामना, ठीक है। और देखिए दोस्तों, काफ़ी दिनों से मतलब एक ही डाउट लोगों को आ रहा था, पता नहीं क्यों, जबकि नोटिफिकेशन में तो साफ-साफ दे रखा है कि ELIGIBILITY CRITERIA क्या है। मतलब काफ़ी सारे, मतलब मेरे जान पहचान में भी काफ़ी सारे लोग को अभी भी डाउट है। तो देखिए इसमें सिंपल है, देखिए पहले मैं पढ़ के बताता हूँ, फिर उसका मीनिंग मैं बताऊँगा। देखिए ये मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन खोल रखा है, जिसमें टू नंबर में देखिए ये ELIGIBILITY CRITERIA है। देखिए उपयुक्त अनिवार्य, मतलब ग्रेजुएट ऊपर में जो दिया है कि ग्रेजुएट होना चाहिए, मतलब इसमें आवेदन करने के लिए सीजीएल में। तो देखिए योग्यता के अतिरिक्त अभ्यर्थियों को मैट्रिक यानी टेंथ, ठीक है, एवं इंटरमीडिएट यानी टेन प्लस टू ट्वेल्थ कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित, झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। मतलब टेंथ प्लस ट्वेल्थ, चाहे आपका बोर्ड कोई भी हो, झारखंड ना हो कोई बात नहीं, लेकिन आपका जो स्कूल है ना, जहाँ से आपने टेंथ किया ट्वेल्थ किया, वो झारखंड में होना चाहिए, ठीक है, झारखंड में होना चाहिए। मतलब कोई इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपने सीबीएसई बोर्ड, आपका सीबीएसई बोर्ड था या झारखंड बोर्ड था या आईसीएसई बोर्ड था, कोई भी बोर्ड हो, लेकिन झारखंड में आपका स्कूल होना चाहिए, ठीक है। अभ्यर्थी को स्था-, स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं, एवं परिवेश का ज्ञान होना आवश्यक होगा, अनिवार्य होगा। तो ये तो सिंपल सी बात है, क्योंकि इन्होंने नागपुरी, खोरठा लोकल ही लैंग्वेज दे रखा है, ठीक है, उस, उसमें वो भी नंबर आपको, अ, मतलब मेरिट में इंक्लूड किया जाएगा। तो ये तो सिंपल सी बात है, ये तो सब इसमें क्वालिफाई होगा ही, ठीक है। अब देखिए दूसरा एक कंडीशन ये लगा रहा ना, देखिए कंडीशन क्या है, परंतु बट यह है कि झारखंड राज्य में आरक्षित नीति से आच्छादित अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक यानी टेंथ, इंटरमीडिएट यानी टेन प्लस टू कक्षा उत्तीर्ण होने संबंधी प्रावधान शिथिल रहेंगे। यहाँ शिथिल का मतलब क्या है ना कि देखिए आरक्षण नीति, मतलब आरक्षण नीति इसमें कौन-कौन आ जाएगा, एसटी आ जाएगा, एससी आ जाएगा, ठीक है, बीसी वन आ जाएगा, ठीक है, बीसी टू आ जाएगा, इन्हीं को आरक्षण प्राप्त है, ठीक है, बीसी टू।
अगर आप इन कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, अगर आपने अपनी स्कूलिंग किसी अदर स्टेट से किया हुआ है, अगर आपके पास झारखंड का रेजी रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट है, रेजिडेंस है आपका झारखंड में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। बशर्ते कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, जो जनरल कैटेगरी में आते हैं। जनरल में आते हैं अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ, ठीक है, टेंथ भी या ट्वेल्थ भी या दोनों, या दोनों में से कोई एक आपने अगर बाहर से कर रखा है तो आप एलिजिबल नहीं है। ये किसके लिए? जनरल के लिए है, टेंथ और ट्वेल्थ वाला। अगर आप S T S C O B C B C one B C two में आते हैं, अगर आपने टेंथ झारखंड से किया है, ट्वेल्थ झारखंड से नहीं किया है, अदर स्टेट से किया है, ठीक है, तो भी आप एलिजिबल हैं। अगर टेंथ आपने अदर स्टेट से करा है, ठीक है, और ट्वेल्थ झारखंड स्टेट से करा है तो भी आप एलिजिबल हैं, या टेंथ ट्वेल्थ दोनों आप अदर स्टेट से करें हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। अगर आप आरक्षित वर्ग में आते हैं और आपका रेजिडेंस झारखंड में होना चाहिए, आपके पास रेजिडेंस प्रूव होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, इसी में बवाल हो रहा, देखिए, और होना भी चाहिए। देखिए ये तो सरासर तो गलत ही है ना कि आप जन, क्या जनरल के कैंडिडेट वो झारखंड के निवासी नहीं है, ठीक है, तो आप उनको ऐसा भेदभाव क्यों कर रहे हैं? इस पे केस भी दर्ज हुआ है। देखिए आगे क्या होता है, स्टे लगता है कि क्या लगता है। झारखंड में कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जो बिना कोर्ट के हो, हो पाया है, बिना कोर्ट केस के कंप्लीट हुआ है। सचिव का एग्ज़ाम देख लीजिए, ठीक है, वो मतलब ज्वाइनिंग वाइनिंग लेटर वगैरह सब आ गया था, लेकिन उसे रद्द कर दिया गया। तो झारखंड में कोई ठीक नहीं है, कोई सा ऐसा जेपीएससी का कोई अभी हाल में देख लीजिए, जेपीएससी जो है तीन सप्ताह के लिए, तीन सप्ताह में दोबारा रिजल्ट रिजल्ट देने का कोर्ट ने आदेश दिया है, और जो मेंस परीक्षा होना था उसे रद्द कर दिया गया। तो झारखंड इसी तरह लंबित करते रहता है कि चलो कोई विवादित चीज़ डाल देते हैं, फिर बीच में ले लेंगे, बच्चों को भी लगेगा कि हाँ एग्ज़ाम चल रहा, लेकिन जब फाइनल चीज़ होने वाला रहेगा तो रद्द हो जाता है कि ये तो डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है, अदर पीपल के साथ। तो ये देखिए ये काफ़ी गलत है, लेकिन EGIBILITY CRITERIA अभी के हिसाब से देखिएगा तो आप, आप अगर आरक्षित वर्ग में आते हैं तो डेफिनेटली आप अप्लाई कीजिए। और यही है जो मैक्सिमम बच्चों को डाउट हो, हो रहा था कि कैसे करें, जनरल के कैंडिडेट हैं, झारखंड के स्थानीय निवासी हैं, लेकिन हम अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, तो उस केस में आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप बाहर से टेंथ या ट्वेल्थ कुछ भी कर लेते हैं बाहर से, अदर स्टेट से, तो नहीं कर सकते। तो चलिए दोस्तों यही था, और आप लोग अपना प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। और एक एग्ज़ाम है, अगर मान लीजिए सब सही होता तो आपको चार से पाँच मंथ में ज्वाइनिंग वाइनिंग सब हो जाएगा। छः मंथ ले लीजिए, विद इन छः मंथ में आपका ज्वाइनिंग वाइनिंग सब हो जाएगा। ये अच्छा अपॉर्चुनिटी आप लोग लगे रहिए और मोटिवेट डीमोटिवेट आपको नहीं होना है, ठीक है। और जो भी अपडेट आएगा मैं आपको सबसे पहले दूंगा। अगर आप झारखंड के कैंडिडेट हैं या किसी भी स्टेट एग्जाम पे फोकस कर रहे हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, आपको सारा अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। चाहे बिहार के हों, चाहे झारखंड के हों, चाहे बीपीएससी का पे फोकस कर रहे हो, कोई भी अपडेट हो आपको मिलता रहेगा। चाहे नेशनल लेवल पर कोई एग्ज़ाम जैसे आरआरबी एनटीपीसी का तैयारी कर रहे हैं, एसएससी का तैयारी कर रहे हैं, तो सारा अपडेट यहाँ से मिलता रहेगा, कौन सा एग्ज़ाम आ रहा है, कौन सा वैकेंसी आया। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों, इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।